नमस्कार दोस्तों में जी गुरु साजी गड़वाली चैनल में आपका अर्दिक स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको अलंकार का एक नए तरीका बताता हूं जिसमें हाथ तेज कैसे चलाना है इसके लिए मेरे सब्सक्राइबर है मनोज नेगी उन्होंने काया कि गुरु जी इस स्पीट को कैसे बढ़ाएं तो उनके कहने करन सार में इस वीडियो को बना रहा हूं और आपको मैं आगे अलंकारों का अभी पांच अलंकार आज बता देता हूं उसके बाद पांच आपको अगली वीडियो में बताऊंगा इस तरह आपको बीच सलंकारों के बारे में बताऊंगा उन्होंने पूछा है कि हाथ को तेज कैसे चला है आज की वीडियो में उन लोगों के लिए बना रहा हूं जिनको संगीत बिलकुल भी नहीं आता सबसे पहले वो पहला सपेज यह इसको सामा ले सारे गामा पाधा नीसा सानी दापा मागारे सा यह सौरे जिसका हाथ नहीं चलता है वो यहाँ पहला उंगली रहे यह सारे गामा पाधा नीसा सानी दापा मागारे सा यह नहीं पहला उंगली दूसरा उंगली यहाँ पहला दूसरा तीसरा फिर थम और फिर पहला उंगली इसी तरह वह पहला पहला उंगली थम तीसरा दूसरा पहला फिर थम फिर दूसरा पहला ये आप कहीं भी भी सारे गाम बजाओगे उसके लिए ये रूल जिसका हाथ नहीं चलता वो हाथ चलने के लिए ऐसे करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये कोई जरूरी नहीं कि आपको अगर जिसका हाथ चलता है वो किसी भी उंगली से बजा सकता है और आपको भी जब हाथ चल जाएगा तो किसी भी उंगली से कोई सस्वर बजाए आपको संगित बजाने से मतलब होता है तो यहां से इसलिए से का रहा हूं कि यह रू लहिक इदेखो सारे गामा गा और मा एक साथ जुड़े हुए है देखो इनकी बीच में कोई स्वर्नी है पर पाधा नीसा और नीयर सा के बीच में भी कोई स्वर्नी है यनि गामा और नीसा एक साथ जुड़े हुए है बाकि सब सब में एक बाकि सब में एक एक का डिफरेंस है यहने सा एक छोड़ के पिर रे एक छोड़ के गा गामा एक साथ है फिर एक छोड़ के पा यह छोड़ दिया पा फिर एक छोड़ के दा फिर एक छोड़ के नी और नीसा एक साथ है तो आपको कहीं से भी अगर सरगम बजानी है तो आप इसी रूल को लाव कर सकते हो कि गामा एक साथ है और नीसा, यह नहीं गामा और नीसा एक साथ है, बाकि सब में एक का डिफ्रेंस है, इस तरह से आप प्रेक्टिस करोगे, तो आपका हमेशा सारे गामा आप किसी भी सबसे निगा सकते हो आप अगर यहाँ से सारे गामा बजाओ गया आप कुछ दिन प्रेक्टिस किजिए ताकि आपको सारे गामा बजाना आ जाए इसमें गामा और नीसा एक साथ है ये याद रखना बजी याद रखने वाजी चाहिए बागे सब में एक एक का डिफ्रेंस है चाहिए सपेद हो चाहिए काला हो ये सब बराबर होते हैं अगर आ आपको साय आज बनाना है तो सारे गामा एक साथ होता है इसलिए माही हो जागा गामा एक साथ है फिर पाधा नीसा नीसा फिर एक साथ है तो सब में एक चुड़ तक जाएगा देखो सारे इसके बीच में एक चुड़ गया रेगा इसके बीच में एक चुड़ गया गामा साथ है उसे कोई मतलब नहीं है गामा और निसा के अलावा तो इस तरह आछ से आपको सारे गावा हमेशा किसी से रह सकते हैं कि आपके अब जब आपको सारे गामा निकालना आ जाएगा तो आप किसी भी स्वर से पकड़ सकते हैं सब्सक्राइब आपने तेज करने के लिए क्या प्रेक्टिस करनी है पहले इसको धीरे बजाना है सारे गामा पादा निसा इस तरह से आपने पहले आरो बजाना है फिर उसी तरह से अब रो में आना है इस देखो करोगे तो आपको सारे गामा निकालने में कोई दिकत ने आई है जब आपको ये धीरे वाला प्रेक्टिस हो जाए इससे धीरे बजाने से आपको क्या होगा आपका स्वर्ण सारे गामा ये अपने आप आपको दुन इसकी याद हो जाएगी जब ये धुन याद हो जाए तब इसको जल्दी बजाना पिर दीरे दीरे पहले सारे गामा इतना कीजिए जिसका हात टल्दा पिर कोई से भी उगली से बजा सकते हैं प्रेक्टिस करने के लिए पहले आप पहले जब दूसरा उंगली धम फिर पहला दूसरा तिसरा फिर थम ये रूल अपलाई कीजिए और उसके बाद जब आपको बजाना जाए फिर किस जल्दी बोलोगे उसके बोलना भी आजागा, जितना जल्दी बोलोगे तो हाथ पे इतना जल्दी चलेगा, यानि जल्दी बोलोगे उसके साथ बजाना भी है जब आपको दीरे बजाना आ गया तो आप तेज भी बजा लोगे तो इससे आपका हाथ तेज चलने लग जागा जितना फास्ट इसको कर सकें आप जितना आप तेज कर सकें वह सब प्रैक्टिस करना है तो हाथ तीप चलेगा अभी तो पहला लंकार हुआ है जब दूसरे में जाओगे तो दूसरे में सासा रे डे गागा मामा पापा दादा ने ने सासा तब दो दो बार तो दो दो बार वाला भी पहले आप धेरे बोलोगे जितना स्लो हो सके इस से क्या होगा आपका श्वर पक्का होता जाएगा जब पक्का हो जाए और हाथ चलने लग जाएगा दो बार बोला है तो दो ही बार बजाना ऐसा नहीं कि बोलने में दो बार बजाने में एक, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको दो बार बजाना, जितने बार आपको दो बार दबाना है, तो दो बार ही दबाना है, ऐसे अगला सरकम आएगा, तीन बार रोला, तो तीन बार तक आपको ये करना है, पहला अलंकार, दूसरा सब्सक्राइब करना है और तीन बार है तो तीन बार ही दबाना है इसका प्रेक्टिस करने है आरो अब रोगी उसके बार बार इतना तीन सर्ग में तीन लंकार आपके होगे चौसा लंकार में आप सारी रेका गामा मापा पाधा धानी नेसा पहले वही धीरे बोलना है और फिर इसको भी फास करना है सारे ने डिधा भड़ा पा पा मा मागा गारे रे सा का Kliosा वाला रहा लंकार हो गया तो इसको भी और उया इसको जल्दि बजाने गारता अगै्टिन आप ज़्टी बजाओं गये और आपको भोलना अजयं उपना जल्दी बजना पांचवां सारे गारे गामा तीन तीन ने आप यावने सारे दो दो लिये थे अब तीन हो जाएगा सारे गारे गामा गामा पा इसको पहले धीरे वह जाना वहीं सारे गारे गामा गामा पा मपधा पाधनी दानी सारे गामा पा इसको पहले दो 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 द महां गारे गारे सा तिर इसको इत्तेज कपर पहले दिर दिर इतना स्वीट में करो अब थोड़ा सा इसका स्वीट बढ़ा लो सारे गारे गामा गामा पा मा पाधा पाधानी दानी सा सानी दानी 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 दान तो आपका हाथ इतना ही तेज चलेगा क्योंकि आपको सारे गाम उंगली बैठ जाएंगी तब तक तो आप इसको जतनी जल्दी बजाओगे उतना आपका हाथ जल्दी चलेगा फिर आपके गाने नोटिसन बहुत जल्दी ऐसे बजने लग जाएंगे तो आज की वीडियो में पांच अलंकार आपको मैंने बताएं हैं इन पांचों का प्रैक्टिस के लिए और यह मैं आपको लिखके भी आगे आपका देख सकते आप इसको बेसक एक डैरी मुतार लेजिए उसके बाद इसको कीजिए तो आज की बेडियों बचितना है